पॉल इंडिया पक्ष नविपक्ष सिर्फ निस्पक्ष प्रस्तुत करता है लाइफ अचीवेंट अवार्ड दो हजार बाइस बरेली में 19 जून दो हजार बाइस को नमस्कार बहुत स्वागत है आपका निउस वर्ल्ड इंडिया देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ अमल चलिए बुलिटिन की शुरुबात करते हैं मैं ठी से खबर है जहाँ पर कॉंग्रेस नेता इमरान प्रताबगडी के बयान पर बीजेपी नेता ने पलटवार किया है पता दे कि अग्रीपत योजना को लेकर कॉंग्रेस नेता ने कहा था कि जब तक सरकार ये स्कीम वापिस नहीं लेती तब तक कॉंग्रेस का सत्या ग्रह जारी रहेगा इसी पर बीजेपी नेता ने कहा है कि जिस कॉंग्रेस आशन में देश की सीमाय सुरक्षित नहीं है नहीं थी वो इस बात को नहीं करें तो बहतर होगा वही अगरीपत को लेकर जारी बवाल के बीच मंगलौर पुलिस ने फ्लैग मार्च निकाला और विरोध कर रहे युवाओं को समझाने की कोशिश की इस मौके पर भारी पुलिस बल तैनात रहा मंगलौर नारसन और लंडौरा कस्वे में सुरक्षा के लिए फोर्स को तैनात किया गया साथी सेक्षिनिक संस्थानों और कोचिंग सेंटरों में भी भारी पुलिस बल की तैनाती देखी गई इदर आगरा में पुलिस और बदमाशों के बीच मुद्वेड हो गई जिसके बाद पुलिस ने NCR के बड़े गिरोहों को गिरफतार कर लिया बता दे के पुलिस ने 24 गैंग का खुलासा किया है यह आरोपी हाइटेक तरीके से गाड़ी की चाबी बना कर लगजरी कारी को चोरी करते थे इसी को लेकर पुलिस ने बड़ी कारवाई की और 6 आरोपियों को धर्दब होचा कन्योच में बंदियों के बैतर स्वास्त को लेकर स्वास्त शिवर का योजिन किया गया इस दोरान शिवर में बंदियों को योग का प्रशिक्शन दिया दिया इस मौके पर योग गुरू डॉक्टर अमरनाद जुवेदी ने लोगों को योग के तरीके के बारे में बताया इस मौके पर योग गुरू ने कहा है कि योग से ही स्वास्त बहतर रहता है आपको बताते हैं आगरा से आपको ख़वर बता रहे हैं जहांपर रोडवेस बस की आटो से भिणन्त हो गई इस जिसके बाद आटो में सवार यात्री बुरी तरह से जख्मी हो गई सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुची और सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भेजा साथी मामले की जाच में जुट गई अमेठी में पुलिस ने एक वेक्ती की हत्या का खुला सा किया है बता दे कि 4 जून को लखने उचाते समय बुरत्क की हत्या का मामला सामने आया था अब इसी को लेकर पुलिस का कहना है कि बुलिस के पत्नी ने प्रेम प्रसंक के चलते प्रेमी के साथ मिलकर एस वारदात को अंजाम दिया था वहीं फिलाल पुलिस पूरे मामले की जाच में जुट गई है हमीरपूर में एक 16 वर्षिय छात्र ने फासी लगा कर आत्मात्या कर दी बता जा रहा है कि यूपी बोर्ड की परिक्षा में फेल होने से निराश छात्र ने ये कदम उठाया है सूचना मिलने के बाद परिजुनों में कोहराम मचा हुआ है तो वहीं पुलिस नवाके पर पहुचकर शव को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है फिलाल पुलिस मामले की जाच में चुट गई है दसरोवर नगरी नानिताल में एक नावाले की उफदी का शव मिलने से संसनी मच गई जिसके बाद पुलिस नवाके को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है बता दे के 16 जून को नारायन नगर की रहने वाली युफदी अपने घर से नाराज होकर निकल गई थी जिसके बाद पुलिस को मामले की सूचना दी गई फिलाल पुलिस मामले की जाच में चुट गई है पुलिस को मामले की सूचना दी जिसके बाद पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया और मामले की जाच में जुट गई वहीं परिजनों ने इसके कोहराम जिस तरह से उन में मच गया आपको बता दे परिजनों ने कहा है कि पिछले दो दिन से युबक गायब था जिसको लेकर शिकायत भी की गई थी और श्रावस्ती में पचास वर्षी महिला को बाइक ने टक कर मार दी जिसके बाद महिला की मौके पर ही धर्दनाक मौत हो गई सूचना मिलने के बाद पलिस मौके पर पहुची और मामले की जाच में जुट गई श्रावस्ती में गरीब परिवार के घर प्रशाशन का बुल्डोजर चला आरोप है कि प्रशाशन ने इसको लेकर पहले से कोई भी नूटिस चस्पा नहीं किया था जिसके बाद पेड़ित परिवार लगाता नयाई की गुहार लगा रहा है तस्वीरे आप देख सकते हैं कि किस तरह से प्रशाशन का यहां पर बुल्डोजर कर जा है और किस तरह से यहां पर बुल्डोजर की कारवाई को अंजाम दिया गया है तस्वीरे आपके सामने है जहां पर भारी प्रशाशनी कमला भी इस दौरान मौजूद रहा रूदरपूर के एक टेंट हाउस में संदिक परिस्तितियों में आग लग गई आग लगने से दुकान में रखा लाखो का सामान जलकर खाक हो गया जिसके बाद अस्तानिय लोगों ने आग पर काबू पाने की कोशिश की फिलाल संभावना जताई जा रही है कि इससे लाखों का नुकसान हुआ है पूरा मामला ये है ये सुबा करीब 6 बजे इसमें दुकान में पूरी आग लग गई है साड़े 6 बजे के टेंब लग बग और ये विचारे एक बड़े गरीब परिवार से हैं कि इनको ज्यादा से ज्यादा मिल जाए ताकि विचारे दोबारा अपने पैरों पर ये ख़ले हो जाए क्योंकि सब कुछ इनका जलके राक हो गया कम से कम पाच लाग रुपया नुकसान है पाच लिए होगा ये और इनी ख़बरों के साथ मेरे साथ फिलाल के लिए इस बुलिटन में इतना ही नमस्कार न्यूज वाल इंडिया पक्ष नविपक्ष सिर्फ निस्पक्ष प्रस्तुत करता है Life Achievement Award 2022 बरेली में 19 जून 2022 को